नमस्कार दोस्तों, Sharan Classes में आप सभी का स्वागत है। आज इस video में मैं आपको Gender Reveal Party के बारे में बताऊंगा कि क्या होता है Gender Reveal Party और अभी ये न्यूज़ में इतने चर्चे में क्यों है। बहुत कुछ है जानने को इस video में, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Gender Reveal Party एक ऐसा पार्टी होता है जिसमें फैमिली मेंबर्स, फ्रेंड्स और भी लोगों को इनवाइट किया जाता है ताकि उन्हें बॉर्न होने वाले बेबी के जेंडर के बारे में बताया जा सके। बॉर्न होने वाले बेबी के जेंडर को रिवील किया जाता है, इसलिए इस पार्टी का नाम Gender Reveal Party है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें होता क्या है, कौन ऑर्गेनाइज करता है। तो सुनिए, जब पेरेंट्स अल्ट्रासाउंड कराते हैं उस टाइम डॉक्टर्स उन्हें नहीं बताते कि बेबी मेल है या फिर फीमेल। डॉक्टर एक लिफाफे में, इन्वेलप में जेंडर को लिखकर पेरेंट्स को दे देता है। अब ये पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि ये पार्टी वो खुद ऑर्गेनाइज करेंगे या कोई फैमिली मेम्बर या फिर उनका फ्रेंड ऑर्गेनाइज करेगा। अगर फैमिली मेम्बर इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करता है तो मदर फादर बिना उस इन्वेलप को दिखे देखे, बिना चेक किए उस फैमिली मेम्बर को इन्वेलप को दे देते हैं। और यदि वो खुद ऑर्गेनाइज करते हैं तो डायरेक्ट उस इन्वेलप को बिना देखे हुए बेकरी वाले को दे देते हैं, जो कि केक्स बनाएगा और सारा मैनेजमेंट करेगा। उस केक्स के अंदर या तो ब्लू कलर या फिर पिंक कलर को क्रीम से भर देगा। अब यहाँ पर जो ब्लू कलर है वो बॉय को शो करता है और जो पिंक कलर है वो गर्ल्स को शो करता है। तो इस प्रकार से केक्स को कट करके या फिर बलून्स के अंदर कलर्स को फिल करके या फिर पटाखे को जलाकर बेबी के जेंडर को रिवील किया जाता है। ऐसी पार्टीज़ इंडिया में ऑर्गेनाइज नहीं की जाती क्योंकि इंडिया में प्री नेटल चेकअप बैन है। ये ज़्यादातर अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देशों में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2000 में हुई थी। यहाँ आप एक न्यूज़ देख सकते हैं जो कि दुबई की है। दुबई के Burj Khalifa के ऊपर लाइटिंग करके जेंडर को रिवील किया गया। यहाँ आप इस इमेज में देख सकते हैं। आपको बता दूं कि इस पार्टी पर जो खर्च हुआ है वो वन लाख डॉलर है, यानी इंडियन रुपीस में 73 लाख रुपीस। और ये अब तक का सबसे महंगा Gender Reveal Party है। ये न्यूज़ में काफ़ी चर्चे में है। एक और न्यूज़ आप ये देख सकते हैं कैलिफोर्निया का, जहां पर Gender Reveal Party में पटाखा जलाया गया और इस पटाखे से जो सूखे घास थे उनमें आग लग गया और ये आग इतना पावरफुल था कि तेज़ी से 7000 एकड़ से अधिक ज़मीन पर फैल गया। कई लोगों को वहां से निकाला गया, लोगों को अपना घर तक छोड़ना पड़ा। यहाँ आप कुछ इमेजेस देख सकते हैं जो कि कैलिफोर्निया के सिचुएशन को दर्शा रही है। पूरा शहर आग की वजह से रेड हो चुका है। Gender Reveal Party से जुड़ी जो भी इम्पोर्टेंट बातें थी वो मैंने आपको बता दिया। I hope आपको समझ आया होगा और अगर video पसंद आया हो तो please like कर दें। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.
Yeah.